नमस्कार दोस्तों, stock market studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी का अपडेट शेयर करूंगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। कंटिन्यूसली इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स पाने के लिए चैनल के ऊपर बने रहिएगा। तो चलो अभी देख लेते हैं कौन सा कौन सा कंपनी है इस वीडियो के अंदर। फर्स्ट जो कंपनी है जिसके बारे में बात करूँ उसका नाम है लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स। देखिए, लक्ष्मी ऑर्गेनिक इंडस्ट्रीज एक केमिकल सेक्टर से बिलोंग करने वाला कंपनी है और 1989 में कंपनी स्टार्ट हुआ था। तब से लेकर जो कंपनी काम कर रहे हैं, देखा जाए तो कंपनी ठीक ठाक ही काम कर रहा था। बीच में केमिकल सेक्टर का जो मार्केट में डिमांड खत्म हो गया और इस डिमांड खत्म होने के कारण, मतलब डिमांड एकदम कम होने के कारण जितने सारे केमिकल्स कंपनी है सारे कंपनी का हालत खराब हो चुके हैं। चाहे आप इस सेक्टर में सबसे बड़ा कंपनी पिडिलाइट को भी पकड़ लीजिए, चाहे आप रिलायंस को भी देख लीजिए, चाहे आप SRF को भी देख लीजिए, किसी भी कंपनी को उठाकर देख लेना, सारे कंपनी का सेल्स डाउन हुआ, इसके लिए प्रॉफिट मार्जिन भी कम हुआ है। अगर इसका मैं कंपटीटर के बारे में बात करूँ तो आप ध्यान से देखना, पिडिलाइट जिसका इम्पैक्ट आप देखिए, सेल्स का जो क्वार्टर का जो डिवीजन है आप देखेंगे सारे के सारे नेगेटिव और लो प्राइस में आपको देखने को मिलेगा। इसका मतलब एक बुरी तरीके से मतलब पीटता हुआ देखने को मिले, क्योंकि मैं पहले ही बोल चुका हूँ लक्ष्मी ऑर्गेनिक भी उसी सेक्टर के ऊपर है, तो कंपनी के ऊपर कोई ऐसे नहीं होगा कि कंपनी बहुत शानदार परफॉर्मेंस करेगा। फिर भी देखिए कंपनी ने क्या किया, कंपनी इस खराब सिचुएशन में भी कंपनी खुद को रिप्रेजेंट किए सेम टू सेम लेवल का सेल्स का, तो सेल्स अच्छा खासा लेवल्स में रखा। मैं जरूर कहूँगा इस खराब सिचुएशन में भी कंपनी जो खुद का सेल्स को मेंटेन कर रहा है, यही सबसे बड़ी बात है। और उस हिसाब से कंपनी एक्सपेंस को भी कंट्रोल में रखा और उस बेसिस में कंपनी प्रॉफिटेबिलिटी जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो 29 करोड़ से 39 करोड़ तक बना। तो देखिए प्रॉफिट जितना बढ़ेगा उतना ही कंपनी के लिए खास बनेगा। और साथ ही साथ OPM operating profit margin जो 4% से बढ़ के हो चुके 6%। तो इसमें देखकर खुश होने का कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि अभी भी बताया जा रहा है कि 2025 से पहले जो मार्केट में जो डिमांड है, जिस तरीके से डिमांड खराब हुआ है केमिकल्स प्रोडक्ट का, तो उसी तरीके से डिमांड फिर से खड़ा होने के लिए 2025 खत्म होने से पहले वो खड़ा नहीं हो पाएंगे। तो इसलिए अपकमिंग जो क्वार्टर्स आने वाला है वहाँ पे भी आपको कंपनी का सेल्स में प्रेशराइज देखने को मिलेगा। तो फिलहाल के लिए कंपनी का सिचुएशन पहले जो था उससे कंपनी का सिचुएशन बहुत मतलब वीकनेस देखने को मिला है। अभी एज ए इन्वेस्टर, प्रमोटर से लेकर FISDS public, हर किसी के पास आपको इन्वेस्टमेंट नहीं दिखेगा, क्योंकि इंस्टीट्यूशन इस कंपनी के ऊपर स्टेक को बेच रहा है और उसका फ़ायदा कौन उठा रहा है, पब्लिक। देखिए जब भी कोई कंपनी इसके ऊपर इंस्टीट्यूशन माल बेचकर भाग रहा है तो सोचना कुछ ना कुछ वीकनेस पॉइंट देखने को मिल ही जाएगा।
अभी वीकनेस पॉइंट के बारे में चर्चा करूँ तो कंपनी के वीकनेस पॉइंट कहाँ पे है। अगर मैं बैलेंस शीट के बारे में बात करूँ, आप देखेंगे तो रिजर्व में ठीक ठाक है, तो रिजर्व तो बढ़ता हुआ देखने को मिले, फिक्स्ड एसेट भी बढ़ता हुआ देखने को मिले। और बोरिंग्स के बारे में बात करूँ तो कंपनी का जो कर्जा है वो थोड़ा सा कम हुआ। पहले 200 करोड़ 250 करोड़ के आसपास हुआ करता था, आज 160 करोड़ के आसपास हुआ, क्योंकि पिछले बार कंपनी 400 करोड़ के आसपास कर्जा लिया था, उसको कंपनी इस बार कम किए और कर्जा कम होने के कारण ही कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन में थोड़ा सा ग्रोथ दिखा। अभी इस कंपनी के सबसे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है ट्रेड्स रिसीवेबल, मतलब कंपनी ने कितना ट्रेड रिसीव किया, कंपनी ने कितना प्रोजेक्ट कंपनी को मिला। आप देखेंगे कंपनी ट्रेड रिसीवेबल में पिछले बार 570 करोड़ के आसपास ट्रेड रिसीव हुआ था, इस बार वो कम होकर हो चुके हैं 460 करोड़। उसी तरीके से अगर देखा जाए तो कंपनी के जो मतलब ट्रेड्स पेबल है वो भी कितना है, 450 करोड़। तो सोचिए जो कंपनी का प्रॉफिट हो रहा है 100 करोड़, तो उस कंपनी को जो 400 350 करोड़ का जो मतलब ट्रेड मिला तो वो कहाँ से कम्पीट कर पाएंगे। उसी के लिए कंपनी ने क्या किया, कर्जा उठाया। अभी इस कंपनी के ऊपर लास्ट कुछ फ्यू डेज का डिलीवरी का डेटा दिखा दूँ तो कंपनी के ऊपर एक अच्छा खासा वॉल्यूम बेसिस डिलीवरी देखने को मिला। अभी इसी बेसिस में कंपनी के चार्ट पैटर्न के बारे में बात करूँ तो एक शोल्डर क्रिएट हुआ था, उसके बाद एक बिग हेड बना, मगर फिर से फाइनली एक शोल्डर क्रिएट होने का इंतजार कर रहा हूँ। और मुझे जिस तरीके से यहाँ पे एक पैटर्न क्रिएट होता देखने को मिले, मुझे लगता है यही रेजिस्टेंस को वो बार बार फेस करके नीचे आ सकते हैं। अगर नीचे साइड में आए तो वो 222 लेवल तक आने का चांसेस रहेगा, क्योंकि यही इसका लोअर साइड का स्ट्रांगली सपोर्ट है। बाकी आप इस कंपनी के ऊपर क्या सोच रहा है मुझे जरूर कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी है जिसका नाम है LTI Mindtree। देखिए LTI और माइंडट्री दोनों ही L&T group के कंपनी है। दोनों को एक साथ मार्च किया गया क्योंकि दोनों का business models same to same है। तो कंपनी खुद का कॉस्टिंग, खुद का मतलब आदर्श जो खर्चे हैं उसको कम करने के लिए कंपनी क्या किया, दोनों कंपनी का मार्च कर दिया। जैसे आप देखेंगे कि HDFC और HDFC bank दोनों ने मार्च इसीलिए किया गया क्योंकि दोनों का business similar to same to same है। फिर भी HDFC housing finance के ऊपर काम करते थे और HDFC bank banking sector के ऊपर, फाइनेंस के ऊपर काम करता था। तो दोनों को एक साथ इसीलिए मार्च किया गया क्योंकि दोनों कंपनी का सेक्टर सेम टू सेम है। तो सेम यहाँ पे भी LTI और LTI Mindtree दोनों ही एक IT sector से बिलोंग करने वाला कंपनी था और दोनों ही L&T group के कंपनी है और इसीलिए शायद दोनों कंपनी को एक साथ मार्च किया गया। अभी सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, आप देखेंगे कंपनी का जो जो सिचुएशन अभी है, कंपनी का सिचुएशन देखा जाए तो IT sector में अभी आज प्रेशराइज देखने को मिला और कंपनी के वैल्यूएशन वाइज देखा जाए तो कंपनी का वैल्यूएशन अभी भी हाई है। कितना हाई है सबसे पहले वो मैं आपको दिखा दूं। एक टाइम कंपनी का पी रेशियो चला गया था 60 के आसपास और आज कितना है, आज है 35 के आसपास। तो एवरेज पी रेशियो निकल कर कितना आ रहा है, 27 के आसपास। इसका मतलब 27 से अब देखा जाए तो 36, मतलब 30, 35 और 27। तो अभी भी कंपनी का जो एवरेज पी रेशियो है, मतलब कंपनी का पी रेशियो अभी भी ज़्यादा देखने को मिला है। तो एज ए क्वार्टरली बात करूँ तो कंपनी का सेल्स ग्रोथ लगातार बढ़ते चले गए, उसी बेसिस में कंपनी का एक्सपेंस भी कंट्रोल में रखा और उसी बेसिस में कंपनी का जो इनकम है वो भी देखा जाए तो शानदार तरीके से देखने को मिला। तो इनकम भी बढ़ा, कंपनी का एक्सपेंस भी कंट्रोल में रखे और कंपनी का जो प्रॉफिटेबिलिटी है, नेट प्रॉफिट भी लगातार बढ़ते चले गए। ये भी कंपनी के लिए एक प्लस पॉइंट के हिसाब से देखने को मिला। अभी कंपनी का प्रॉफिट बढ़ा, क्या इस बेसिस में कंपनी का ग्रोथ कंटिन्यू हो रहा है? देखिए ग्रोथ कितना हो रहा है वो आपको यहाँ पे एज ए इन्वेस्टर के हिसाब से देखने को मिलेगा। तो प्रोमोटर के बाद FISDS public के पास हर किसी के पास इन्वेस्टमेंट है और हर कोई व्यक्ति इस कंपनी के ऊपर कंटिन्यू करना चाहता है। कोई एक व्यक्ति इस कंपनी के ऊपर माल बेचने के लिए तैयार नहीं है, चाहे FIS हो, चाहे DIS हो, चाहे पब्लिक हो, हर कोई व्यक्ति इस कंपनी के ऊपर कंटिन्यू कर रहा है। क्यों ना कंटिन्यू करे, जो कंपनी का डेप्थ देखा जाए तो बीच में जीरो हो गया था। अभी इस बार कंपनी ने कर्जा, सबसे ज़्यादा कर्जा लिया 1700 करोड़ के आसपास। इतनी ज़्यादा कर्जा आज तक कंपनी नहीं लिया। अभी क्वेश्चन मार्क यहाँ पे ये आते हैं कि यहाँ पे इतना ज़्यादा कर्जा लेने का कारण कौन सा है। देखिए कारण के बारे में बात करूँ तो कंपनी के सबसे पहले ट्रेड मतलब रिसीवेबल के बारे में देखना पड़ेगा। ट्रेड रिसीवेबल मतलब कंपनी को कितना इस बार प्रोजेक्ट मिला। देखिए कंपनी का आज तक की हाईएस्ट प्रोजेक्ट मिला करीबन 6,500 करोड़ के आसपास। तो कंपनी का ट्रेड रिसीवेबल तो 6,500 है और कंपनी को कितना पैसा पेमेंट करना बाकी है, करीबन 1,600 करोड़ के आसपास। तो 6,500 उसके साथ 1,600, तो ऑलमोस्ट आप बोल सकते हैं करीबन 8,000 के आसपास। तो कंपनी का प्रॉफिट कितना हुआ था, कंपनी का नेट प्रॉफिट हुआ था करीबन 4,000 करोड़ के आसपास। तो जो कंपनी का 8,000 का रिक्वायरमेंट है और कंपनी का प्रॉफिट हुआ 4,000 करोड़ और उनके हाथ में कितना पैसा है, उसके हाथ में है 2,000 करोड़। तो 4 2 6,000 करोड़ कंपनी के हाथ में पैसा है और कंपनी का प्रोजेक्ट टोटली पेमेंट और कंपनी का प्रोजेक्ट मिला 8,000 करोड़ का। तो बाकी 2,000 कहाँ से मिलेगा? इस 2,000 को कंप्लीट करने के लिए कंपनी ने क्या किया, यहाँ पे कर्जा उठा लिया। तो इसी तरीके से आपको कंपनी को एनालिसिस करना पड़ेगा, तभी आपको पता चलेगा कि कंपनी का अंदर एक्चुअली क्या चल रहा है। बहुत सारे लोग यही सोच में पड़ जाते हैं कि इतना ज़्यादा कर्जा है, अभी कंपनी के ऊपर कुछ नेगेटिव पॉइंट बन सकता है। ऐसे बिल्कुल नहीं, कंपनी कुछ सोच समझ कर काम कर रहा है। L&T Mindtree कोई छोटे मोटे कंपनी है, इंडिया के टॉप 10 कंपनी, टॉप 5 रैंकिंग में इसका नाम देखने को मिलेगा। तो इसका नाम आकर देखेंगे तो टॉप 5 में इसका नाम दिखेगा। तो इतने बड़े कंपनी कुछ डिसीजन जब लेंगे कुछ सोच समझ कर लेगा, क्योंकि हमेशा इस कंपनी का टारगेट होता है अप 10 में जाने का, कभी भी डाउन 10 में आने के लिए कोई भी टारगेट नहीं होता है।
तो नेक्स्ट जो इस कंपनी की जो अपडेट है वो है कंपनी का टेक्निकली चार्ट पैटर्न। देखिए, मैंने एक टेक्निकली चार्ट पैटर्न आपको सिखाया था एज ए लर्निंग पर्पस में कि जब भी कुछ इस तरीके से पैटर्न क्रिएट हो, जब भी कोई cup with handle pattern create हो, और ध्यान रखना जब पैटर्न्स में बार बार आपको हैंडल दिखा, मतलब बार बार हैंडल क्रिएट होता दिखने को मिले, तो सोचना इस लेवल एक स्ट्रांगली लेवल है। इस लेवल को जब भी ब्रेकआउट करेगा तो हायर चांसेस है वो अपसाइड में टारगेट दे पाएंगे। तो अभी टारगेट कब देगा वो तो पता नहीं, कंपनी ऑलमोस्ट 2 बार सपोर्ट को रिटेस्ट कर चुके हैं। तो अभी ये जो हाई रेंज है, मैं एक बार मार्किंग भी कर लेता हूँ। इस लेवल को अगर ब्रेकआउट करे, इस लेवल के ऊपर अगर क्लोजिंग दे, तो सोचना ईजिली वो टारगेट को अचीव कर सकते हैं। अगर टारगेट हो तो इस एंटी लेवल से, तो सॉरी एंटी लेवल से तो सोचना 21% के आसपास टारगेट बनेगा। तो इस तरीके से पैटर्न्स को फॉलोअप करना जरूर आपको फायदा मिलेगा। नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है जोमाटो। तो जोमाटो इंडिया के एक पॉपुलर फूड सर्विसेज कंपनी है, आप सभी जानते हैं। बहुत सारे लोगों को कमेंट्स आ रहा था कि सर जोमाटो तो ख़त्म होने वाले हैं। तो मैं उसको पिछले वीडियो में भी आपको बताया था कि जोमाटो का पिछले बार जो 2 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था, तब से लेकर ही कंपनी के ऊपर एक पॉजिटिव थिंकिंग आ चुके थे कि जोमाटो अभी प्रॉफिटेबल बिजनेस में एंटर हो चुके हैं। जो इतने दिनों तक लॉस कर रहा था, इतने दिनों तक बिग बिग लॉस हो रहा था, 250 करोड़, 350 करोड़, 450 करोड़, इस तरीके से जो लॉस हो रहा था, उसको फाइनली पिछले क्वार्टर में, मतलब क्वार्टर 1 में कंपनी प्रॉफिट फर्स्ट टाइम किए थे। अभी क्वार्टर 2 में जो लोगों का एक्सपेक्टेशन था उससे भी ज़्यादा कंपनी प्रॉफिट कर बैठे। यहाँ पे क्वेश्चन मार्क यही आएगा कि कंपनी के ऊपर प्रॉफिट तो हुआ, तो कितना प्रॉफिट है, तो इतना प्रॉफिट क्या काफ़ी है? बिल्कुल नहीं, काफ़ी नहीं है इतना प्रॉफिट, क्योंकि इतने बड़े कंपनी के ऊपर से 36 करोड़ का प्रॉफिट इसमें कंपनी को कहाँ से चलेगा। तो इसीलिए कंपनी अपकमिंग टाइम्स में अच्छा खासा ग्रोथ करने के लिए बहुत सारे रूल्स रेगुलेशंस बिजनेस के ऊपर चेंज कर रहे हैं, बहुत सारे नया नया इनोवेशन के ऊपर काम कर रहे हैं। तो मुझे लगता है कंपनी का अपकमिंग टाइम्स में अच्छा खासा ग्रोथ होने का चांसेस भी दिख जाएगा। तो इस कंपनी के ऊपर एज ए इन्वेस्टर देखिए, जब भी इन्वेस्टर ने FIS ने जब 2000 मतलब 22 के सितंबर क्वार्टर में, मतलब क्वार्टर 2 में जब भी इस कंपनी का रिजल्ट आया था, और रिजल्ट आने के से पहले ही जब भी इस कंपनी के ऊपर इंस्टीट्यूशन माल खरीदारी करना स्टार्ट कर दिए थे, तब भी एक अंदाज़ा लग गया था कि कंपनी के ऊपर एक धमाका परफॉर्मेंस होने वाला है, क्योंकि इंस्टीट्यूशन इतने क्वांटिटी ऐड किया है तो धमाका तो होगा ही। मान के चलिए हम लोग कितने 100-200 क्वांटिटी ही ऐड कर सकते हैं, एटलीस्ट देखा जाए तो 1000-2000 क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं। तो लाखों करोड़ का जो इन्वेस्टमेंट है वो केवल मात्र देखा जाए तो FIS और DIC investment कर सकता है।
तो इंस्टीट्यूशन जब इतनी बड़ी क्वांटिटी ऐड किया, उसके साथ साथ DSB उसके साथ योगदान दिया, तो कहने का मतलब है दोनों बड़े बड़े प्लेयर्स जब भी एंटर लिया और इस कंपनी धमाका परफॉर्मेंस करना स्टार्ट कर दिए। अगर इस कंपनी का चार्ट पैटर्न आपको दिखा दूँ तो आप देखेंगे तो कंपनी किस तरीके से एक पैटर्न क्रिएट किया, shoulder cum head cum shoulder। और सबसे मज़ेदार बात यही है कि कंपनी के ऊपर जो टारगेट बना, जिसका लाइफ टाइम हाई है, उसी के अंदर कंपनी का टारगेट बना है। अभी देखना यह है कि इस टारगेट को वो फॉलो अप कर सकते हैं कि नहीं। तो ईजिली वो टारगेट को यहाँ पे अचीव कर सकते हैं। तो अगर अचीव करे तो कंपनी के ऊपर एक बड़ा टारगेट बनेगा करीबन 58% के आसपास। हाँ, एक बात को आपको याद रखना है, यहाँ पे एक स्ट्रांगली मतलब रेजिस्टेंस कम सप्लाई जोन है, क्योंकि यही लेवल से कंपनी के ऊपर एक बिग क्रैश हुआ था। तो ये लेवल, इस लेवल को जब भी टच करेगा, इस लेवल को जब भी टच करेगा तो थोड़ा सा करेक्शन होने का चांसेस रहेगा। अगर करेक्शन होकर फिर से रिट्रेसमेंट करके ब्रेकआउट करे तो सोच लेना इजीली वो टारगेट को अचीव करेगा। बाकी इस कंपनी के ऊपर आपका क्या राय है जरूर कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी है जिसका नाम आपको बता दूँ, उसका नाम है प्रोक्टर एंड गैम्बल लिमिटेड। तो ये कंपनी एक FMCG sector से बिलोंग करने वाला कंपनी है। तो इस कंपनी के जो अपडेट है आप देखेंगे कंपनी DIVIDEND देने वाला है। तो 17 तारीख को कंपनी DIVIDEND देने वाला है और वो भी 105 रुपीज़ करके, मतलब 1050% के आसपास। तो इस वीडियो में अगर कुछ सीखने को मिले तो प्लीज़ लाइक करना, दोस्तों के साथ भी शेयर करना और मस्ट भी चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए। धन्यवाद।